नमस्कार, मैं हूं अंशिता। शिंदे सीएम बने रहेंगे, स्पीकर का फैसला उनके और उनके विधायकों के पक्ष में आ चुका है। लेकिन अब आगे क्या? सियासी गलियारों में यह सवाल अभी से उठना शुरू हो गया है कि स्पीकर ने तो शिंदे की पार्टी को असली शिवसेना मान लिया, क्या जनता भी शिंदे की शिवसेना को ही असली शिवसेना मानेगी? इसका फैसला होना अभी बाकी है। दरअसल ये सवाल इसलिए उठ रहे हैं क्योंकि आने वाले समय में लोकसभा चुनाव है और उसके बाद इसी साल के आखिर में महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव होने हैं। इन चुनावों की तैयारियों में अभी से शिंदे गुट और उद्धव गुट दोनों लग गए हैं। दोनों का वोट बैंक भी एक ही है। दोनों ही वोट बैंक को अपनी अपनी तरफ खींचने की कोशिश कर रहे हैं। इसलिए जानकार दावा कर रहे हैं कि भले ही अभी स्पीकर का फैसला शिंदे के पक्ष में आ गया है, लेकिन लोकसभा और विधानसभा चुनाव के नतीजे तय करेंगे कि असली शिवसेना कौन है। जनता असली शिवसेना किसे मानती है, उद्धव गुट को या फिर शिंदे गुट को? इसलिए कहा जा रहा है कि शिंदे का असली इम्तिहान तो आगामी चुनावों में होगा। आपको बता दें कि विधायकों की अयोग्यता का मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचा तो सर्वोच्च न्यायालय ने 31 दिसंबर 2023 तक फैसला सुनाने का निर्देश दिया था। उस समय सीमा से कुछ दिन पहले ही यानी 20 दिसंबर को सुप्रीम कोर्ट ने एक और फैसला दिया और राहुल नार्वेकर को फैसला देने के लिए 10 जनवरी तक यानी 10 दिनों का विस्तार और दे दिया। इसके बाद 10 जनवरी को लगभग डेढ़ घंटे तक पार्टी का संविधान और फैसले का आधार बताने के बाद राहुल नार्वेकर ने अपना फैसला सुनाया। स्पीकर ने कहा कि शिवसेना का 1999 का संविधान आधार है, 1999 का संविधान ही मान्य है। चुनाव आयोग के रिकॉर्ड में शिंदे गुट असली पार्टी है। हालांकि स्पीकर के फैसले ने किसी को हैरान नहीं किया, यहां तक कि उद्धव गुट को भी कोई हैरानी नहीं हुई, कोई फर्क नहीं पड़ा, क्योंकि उद्धव गुट पहले से ही इसके लिए तैयार था। वो मानकर बैठा था कि फैसला तो शिंदे गुट के पक्ष में ही आना है। संजय राउत का फैसला आने से पहले ही जो बयान आ गया था, उन्होंने कहा था कि ये कौन सा फैसला है, ये मैच फिक्सिंग है। पीएम modi maharashtra आने वाले हैं, क्या उन्हें पता नहीं है कि फैसला आने वाला है? दिल्ली से लेकर यहां तक इस मामले में मैच फिक्सिंग हो रही है। सिर्फ संजय राउत ने ही नहीं, उनके अलावा उद्धव ठाकरे के नेतृत्व वाली शिवसेना यूबीटी पहले से ही अपने अगले कदम की योजना बना रही थी। उन्होंने कहा था कि अगर फैसला उनके पक्ष में नहीं आता है तो वो फिर से सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाएंगे। खैर, अब स्पीकर का फैसला तो आ चुका है, लेकिन सवाल ये है कि इस फैसले का राज्य में तत्काल और इस साल आगामी लोकसभा और विधानसभा चुनावों पर क्या प्रभाव पड़ेगा।
क्या शिंदे गुट जनता का भरोसा जीतने में कामयाब हो पाएगी? क्या जनता मानेगी शिंदे की शिवसेना को असली शिवसेना? क्योंकि जिन विधायकों के बलबूते शिंदे ने बीजेपी से हाथ मिलाया, सब छोड़िए, जिस विधायकी के बलबूते खुद सीएम की कुर्सी पर शिंदे बैठ गए, वो सब उसी शिवसेना की वजह से है जो उद्धव वाली शिवसेना थी। यानी जब चुनाव हुए थे उस समय पार्टी का प्रमुख चेहरा कौन था? उद्धव ठाकरे। यानी जनता ने उद्धव के चेहरे पर वोट दिया था। लेकिन अब तो उद्धव की शिवसेना अलग हो चुकी है और शिंदे की शिवसेना अलग। तो क्या फिर भी जनता शिंदे वाली शिवसेना पर भरोसा जताएगी या फिर उद्धव के साथ जाएगी? हालाँकि जानकारों का दावा है कि जनता के उद्धव के पक्ष में जाने के चांसेस यानी कि संभावनाएँ ज्यादा हैं। इसकी सबसे बड़ी वजह तो जनता की उद्धव के साथ सहानुभूति है। जनता ने उद्धव की शिवसेना को चुना था, लेकिन शिंदे ने उद्धव को धोखा दिया और बीजेपी से हाथ मिला लिया। इसके अलावा राजनीति के जानकारों का यह भी कहना है कि जब भी किसी पार्टी के टुकड़े होते हैं तो जनता का झुकाव मूल व्यक्ति की तरफ होता है। कांग्रेस इसका उदाहरण है। आप जानते ही हैं कि देश की राजनीति का इतिहास पार्टियों में बगावत, टूटने, बनने, बढ़ने और बिगड़ने के घटनाक्रमों से भरा पड़ा है। ग्रैंड ओल्ड पार्टी कांग्रेस की ही बात करें तो वो अपने गठन के बाद अब तक कई बार टूट चुकी है, लेकिन टूट के बाद जब चुनाव हुए तो जनता का झुकाव इंदिरा गांधी की तरफ ही रहा। आजाद भारत की ही बात करें तो आजाद भारत के इतिहास में कांग्रेस दो बार टूटी, पहली बार उन्नीस सौ उनहत्तर और दूसरी बार 1978 में। दोनों ही बार कांग्रेस टूटी तो केंद्र में किरदार एक था, इंदिरा गांधी। एक बार तो इंदिरा ने लेफ्ट और अन्य छोटे दलों के समर्थन से सरकार बचा ली, लेकिन इमरजेंसी विरोधी लहर में कांग्रेस को करारी शिकस्त का सामना करना पड़ा। इसके बाद कांग्रेस आर में भी फूट पड़ गई। 1978 आते आते टकराव इस कदर बढ़ गया कि इंदिरा गांधी ने फिर से नई पार्टी बनाने का फैसला ले लिया। इंदिरा ने कांग्रेस आई का गठन किया। कांग्रेस आई को चुनाव निशान के रूप में हाथ का पंजा मिला। 1980 के चुनाव में इंदिरा के लिए कांग्रेस आई नाम और हाथ का पंजा निशान लकी साबित हुए। बड़ी जीत के साथ इंदिरा फिर से सत्ता में वापस आ गई। साल उन्नीस सौ चौरासी में कांग्रेस आई को चुनाव आयोग ने भी असली कांग्रेस के रूप में मान्यता दे दी। उन्नीस सौ छियानवे में कांग्रेस के नाम से आई हटाया गया और इसे इंडियन नेशनल कांग्रेस नाम दिया गया, जो आज की कांग्रेस है। यानी कि जनता का झुकाव पार्टी से ज्यादा चेहरे की तरफ होता है और शिवसेना का चेहरा तो उद्धव है। इसलिए जानकार दावा कर रहे हैं कि जनता का झुकाव भी उद्धव की तरफ होने की ज्यादा संभावनाएं हैं और उद्धव की तरफ होने का मतलब उद्धव की शिवसेना की तरफ। इसलिए शिंदे गुट और उद्धव गुट की असली लड़ाई तो होनी अभी बाकी है, जिसका फैसला जनता सुनाएगी।
अब इस पूरे घटनाक्रम पर भी नजर डाल लेते हैं। तो आप जानते ही हैं कि जून 2022 में maharashtra की सत्ता में उलटफेर के बाद एमवीए गठबंधन के हाथ से सत्ता चली गई और उद्धव के हाथ से सीएम की कुर्सी चली गई। लेकिन लड़ाई यहीं खत्म नहीं हुई। सत्ता की लड़ाई के बाद शुरू हुई शिवसेना पर वर्चस्व की लड़ाई। मामला चुनाव आयोग पहुंचा तो आयोग ने पहले शिवसेना का चुनाव चिन्ह फ्रीज कर दिया। राजनीतिक भूचाल के बाद शिवसेना के दोनों गुटों ने दल बदल विरोधी कानून, व्हिप का उल्लंघन आदि के तहत एक दूसरे के विधायकों के खिलाफ कार्रवाई की मांग करते हुए क्रॉस याचिकाएं दायर की थी। इस बीच चुनाव आयोग ने शिंदे समूह को मान्यता दे दी थी और उसे शिवसेना का नाम और तीर धनुष चुनाव चिन्ह भी दे दिया, जबकि ठाकरे के नेतृत्व वाले गुट को शिवसेना उद्धव बालासाहेब ठाकरे नाम दिया गया था और जलती मशाल चुनाव चिन्ह दे दिया गया। और अब स्पीकर ने भी मोहर लगा दी है कि असली शिवसेना तो शिंदे की शिवसेना ही है, इसलिए उनके विधायकों को अयोग्य नहीं ठहराया जा सकता। लेकिन इसके बाद सवाल खड़ा होता है कि क्या जनता ने यह फैसला स्वीकार कर लिया है? तो इस वीडियो में इतना ही। आपसे अनुरोध है यूट्यूब पर हमारे चैनल Article19 India को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर लाइक कीजिए, कमेंट करके बताइए आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा। आने वाले दिनों में हम और किन मुद्दों पर वीडियो बनाएं ये भी जरूर बताइएगा। ट्विटर हैंडल है Article19 अंडरस्कोर India, इसे भी फॉलो कर लीजिए। नमस्कार।
शिवसेना के मालिक है मिस्टर शिंदे, जैसे नार्वेकर ने कहा विधानसभा स्पीकर, उनकी उम्र क्या थी? क्या उनका जन्म हुआ था? अब वो शिवसेना के मालिक और बाला साहब ठाकरे जी की शिवसेना इतिहास जमा हो गई। भारतीय जनता पार्टी का ये एक बहुत बड़ा षड्यंत्र रहा, बहुत बड़ा पुराना सपना रहा था कि एक दिन हम बाला साहब ठाकरे की शिवसेना खत्म कर देंगे, लेकिन शिवसेना ऐसी खत्म नहीं होगी। आपके एक निर्णय से, आपके कागज से, आपके भाड़े के टट्टू के मुंह से कोई अधिकार और ऑर्डर देने से। शिवसेना जनता में है, शिवसेना maharashtra के रगों रगों में है। तो आज का जो निर्णय है वो कोई फैसला नहीं है, वो कोई न्याय नहीं है, वो एक षड्यंत्र है।
क्या शिवसेना सुप्रीम कोर्ट जाएंगे आप? क्या सुप्रीम कोर्ट?
देखिए, हम सुप्रीम कोर्ट जरूर जाएंगे, हम न्यायालय में हमारी लड़ाई जारी रहेगी। ये जो कोई विधानसभा के स्पीकर है जिसको, जिसको ट्राइब्यूनल का अधिकार दिया था सुप्रीम कोर्ट ने, उनको एक बहुत बड़ा नया इतिहास लिखने का मौका मिला था। संविधान के आधार पर निर्णय, निर्णय देने का और इतिहास निर्माण करने का उनको एक बहुत बड़ा मौका मिला था, वो मौका गंवाया है। और इस व्यक्ति ने भी, इस व्यक्ति ने भी maharashtra के पीठ में खंजीर खुपसा है। इस व्यक्ति ने जो संविधान पीठ पर बैठे हैं और निर्णय दिया है, उस व्यक्ति ने भी maharashtra के पीठ में खंजीर खुपसा है। और इतिहास उनको याद रखेगा कि जिसने भी ये निर्णय दिया है और जो आज इस निर्णय के बाद तालियां पीट रही है या फटाके बजा रहे हैं, वो सब maharashtra के गद्दार और बेईमान है और उनकी स्थिति मुसोलिनी जैसी होगी, मुसोलिनी।